प्याज के पराठे तो आपे बहुत बार खाए होंगे एक पार आप इस तरीके से प्याज का लच्छा पराठा बना कर देखें यकीन माने बच्चे हो या बड़े सभी इसे उंगलिया चाट चाट कर खाएंगे रेसिपी बहुत ही सिंपल है तो जब भी आपको हल्की पुल्क भूभ लगे आप इस रेसिपी को ज़रूर ड्रॉय करें पराठा तयार करने के लिए सबसे पहले हम इसका आटा लगाएंगे इसके लिए हम लेंगे एक कप गेहूं का आटा एक कप जितनी मैदा आप चाहें तो सिफ केहूं के आटा या सिफ मैदा से बना सकते हैं साथ ही म करेंगे हम आधा चमच या पने स्वाध अनुसा नमक सभी चीजों को एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे अभी हम इसमें एड करेंगे थोड़ा सा पानी और इसका एकदम सॉफ्ट आटा लगा कर तयार करेंगे जब भी आपको इस्टफ पराठा बना रहे हैं तो आप उसके लिए जो डो लगाएं वो एकदम सॉफ्ट होना चाहिए अदर्वाइस उसकी जो फिलिंग है वो बेलते समय बाहर आ जाएगी तो यहां मैंने इसके लिए एकदम सॉफ्ट आटा लगा कर तयार कर लिया है अब इसे कवर करके रेस्ट करने देते हैं जब तक आटा रेस्ट कर रहा है तब तक मैंने लिए हैं यहां पर यह दो प्याज प्याज को मैंने पहले से छील कर तयार किया था इसे हम इस तरीके स पतला पतला और लंबे लंबे पीसे में कट करेंगे क्योंकि आज हम लच्छा पराठा बना रहे हैं तो हमें प्याज की भी हलके लंबे लच्छे चाहिए एकदम बारीक कट करें इस प्याज को जिसे पराठा जो है वो बेलते समय फटेगा नहीं पूरी प्याज को काटने के इसे एक मिक्सिंग बोल में ट्रांसफर कर देंगे मैंने इस पूरी प्याज को एकदम बारीक और पतला कट किया है आप देख सकते हैं इसके कितने बारीक लच्छे आए हैं अभी हम इसमें थोड़े से मसाले और एड़ करेंगे जिसमें सबसे पहले मैंने लिया है आधा पेटी हुई हरीमिच अगर बच्चों के लिए बना रहे हैं तो स्किप कर दें आधा चममत जितना लाल मिच का पाउडर एक चौधाई चममत जितना चाट मसाला नहीं है तो आप आमचूर पाउडर यूज कर सकती हैं आधा चममत नमक आप सबसे लास में डाले और 1 सेट हो गया है आटे को हलका सा मलका चिकना कर लेंगे मैंने आटा काफी पतला लगाया था इसलिए हलका सा सूखा डालेंगे इसके उपर अभी हम इस आटे में से एक मीडियम साइज की लोई तोड़ेंगे जितने का हम नॉर्मल पराठा बनाते हैं उतनी ही हमें लोई अब हम इसका एकदम पतला पराठा बेलेंगे तो आप किसी भी प्लेन सर्फिस पर या चॉपिंग बोर्ड पर इसका एक पराठा बेल का तयार करें अभी आपको इसमें ओल बिलकुल नहीं लगाना है बस हलका सा सूखा अर्ट लगा कर इसे हलका पतला बेलने इसकी पतली सब्सटीब बिलने के बाद अभी हमें चुब आज की स्टफिंग द्यार की ठी उस पूरी स्टफिंग को प्राठी ऊपर इस तरीके से फैला देंगे और अब हम इस तरीके से रिख इसे नॉर्मली में लिएर बनाती है पट इस तरीके तर रूकर करूना है इस जिसे प्रख को अच्छे से रोल करने के बाद अभी हम इस तरीके से फोल करेंगे आप देख सकते हैं मैं वीडियो में किस तरीके से कर रही हूं एक साइड को फोल करने के बाद दूसरे साइड को हम हलका सा उपर प्रेस करेंगे और यह हमारी एकडम गोल लोई तयार है याद रखें इसे आप जादा प्रेशर लगा कर प्रेस ना करें अदरवाइस स्टफिंग जो है वो बाहर आ जाएगी अभी हम इसे डारेक्ट नहीं बेलेंगे हलका सा सूखा आठा लगा कर दोनों हातों की साहिता से इस तरीके से हलका बढ़ा करेंगे ऐसा करने से जो प्याज की स्टफिंग ह बाहर आ जाएगी तो यह पराथा हमारा मिलका तयार है अभी हम इसे सेखेंगे पराथा सेखने के लिए इसे तवे पर डाल देंगे एक साइड से जब पराथा सिख जाएगा तब इसे पलट देंगे और दूसरे साइड से भी हलका से सिखने देंगे जो साइड ऊपर सिख है उस पर हम हलका सा ओयल लगाएंगे ओयल या घी जो भी आप अपनी कुकिंग में यूज करते हैं वह आप इसके ऊपर लगा दें पलट देंगे और दूसरे साइट से भी इसी तरीके से इसके ऊपर ओयल लगाएंगे पराठा से इकते समय आप गैस की फ्लेम को हाई टू मीडियम रखें और इसे हलके हलके हाथ से प्रेस करते हुए दोनों साइट से अच्छा क्रिस्पी होने तक पराठे को सिखने देंगे नॉर्मली प्याच के पराठे आपने बहुत बार बनाए होंगे एक बार इस तरीके से बना कर देखें यकीन माने इसका टेस बहुत ही डिफ्रेंट आने वाला है तो बस हमारे ये पराठा दोनों साइट से सिखका तयार है तो पराठे को एक प्लेट में सर्फ करेंगी सीम इसी तरीके से मैं और भी पराठो को सिखका तयार कर लूँगी आप इस परांठे को धही या चटनी जिसके भी साथ सर्फ करना चाते हैं उसके साथ सर्फ करें तो अभी मैं आपको इसे तोड़ का दिखाती हूँ कि इसके अंदर जो प्याज के लच्छे हैं वो कितने अदा पॉफेक्ट आये हैं और ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि प्याज की स्ट्रफिंग कहीं पर है और तो यह बहुती सॉफ्ट और टेस्थी हमारे प्याज के परांठे बन का दयार है आप भी इस परांठे को ट्राय कीजिए आप चाहें तो इसे बना कर अपने बच्चों के लंच बॉक्स में भी बैक क झाल